नमस्कार दोस्तों ये 13-40 का मकान कैसे बनता है ये सवाल है देख लिजे छोटा वीडियो है पूरा वीडियो को देख लिजे ये 13 फिट चवड़ाई है और 40 फिट लंबाई का प्लोट है इसमें कैसे मकान बना सकते हैं देख लिजे दोस्तों ये पहला रूम है ये है 9 फिट इधर लंबाई को 9 फिट लिए हैं और चवड़ाई तो मालूम है 13 फिट है और ये रूम भी 9 फिट है और ये जो है कीच्यान रूम बनाई ये या कुछ भी 8 फिट और ये है बाथ रूम 6 फिट और ये बेडरूम 8 फिट ये यहां से यहां तक की दूरी 8 फिट ये सभी यहां से यहां यहां और यहां से यहां 6 फिट और ये चवड़ाई 13 फिट है आप इस तरह से बना सकते हैं इसमें यदि कालम देना चाहेंगे तो 1,2,3 ये चार ये पांच इस तरह से दे सकते हैं पांच दूरी 10 या और अपने हिसाब से आप बना सकते हैं इसको ये है बाथ रूम इसमें से यदि आप अंदर जाते हैं तेहां सिड़ही लगा दे और ये दुकान रूम निकालना चाहते हैं यहां से यहां तक 8 फीट का आलमीरा दे सकते हैं और अंदर जाएंगे तो सीड़ही के नीचे से जाएंगे यहां से सीड़ही प्रारम होगा यहां पर 7 फीट उचाई तक और 7 फीट उचाई के बाद और सीड़ही लगा के उपर बना सकते हैं और अंदर जाएंगे तो सीधे इधर जा सकते हैं इधर आ सकते हैं किचन रूम और इधर यह बात रूम और इधर बेडरूम में जा सकते हैं इस तरह से असानी से बना सकते हैं इस तरह से डिजाइन का बनाना प्रसंद करते हैं तो ये सवाल था तेरा चालिस में कैसे मकान बना सकते हैं तिस तिरह से भी बना सकते हैं अपने हिशाब से दोस्तों और रूम को भी अपने हिशाब से जैसे चाहेंगे वेसे कर सकते हैं या तो बातरूम इधर भी दे सकते हैं और यह सीधह यहां लखाइए, और यहां पर सटर दे देजिए, यहां सटर दे सकते हैं आप 10 फिट यह चवडाई का और यहां से सीधी डारेक और यहां से इधर आएंगे तो यहां से दरवाजाब अचया अंदर जा सकते हैं इस प्रकार से असानी से बना सकते हैं दोस्तों हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजि़ वीडियो को सियर कीजि़े धन्यवाद